हेलो बच्चों मैं निरेश सेर आप सभी को आपके अपने यूट्यूब चैनल निरेश टेक्निकल क्लासेस में स्वागत करता हूँ अभी जो हम गेसिंग करने वाले हैं उस गेसिंग पेपर का नाम है इलेक्ट्रोनिक्स ड्रोइंग एंड ड्राप्टिंग ठीक है बाबू जिसको हम लोग सोट में इसी ड्रोइंग भी बोलते हैं इसमें हम लगए 10 से 12 कोश्चन लेकर आएं सब्जेक्टिव में वह आप आसन का मोडल पर पर उपलब दो उसको पड़ लेजेगा चले बाबू वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो बच्चे मेरे इस वीडियो के देखेंगे कम से कम एक लाइक और से अवस्य करके जाएं चले बाबू एक और ही इंपोर्टेंट नियूज है जिस नियूज में हम चलेगा और ऑफ्लाइन में जो मेरा बैच चलेगा वह जिनियाश टेकनिकल क्लासेज चलता है और एक अप्रिल से और समेश्टर का नियूज स्टार्ट हो रहा है ठीक है बाबू चलिए अब हम कोश्चन को जान लेते हैं और कोश्चन को किस तरह से एक्जाम में बनाएंग रेसिष्टर जेनरल क्या होता है रेसिष्टर वरीवल ये सब सकते है जोटेव बनादसेटर वह si it प्रस्फान प्रस्फब्स का जो लोजिक वाव डिगराम होगा टिक है इसको आप लोग बना देजिएका विग तुरूफ टेबल तुरूफ टेबल के साथ ठीक है जो तिसरा है वावु वह कोश्चन मेरा बोल रहा है ड्राइड सरकी डिग्राम अप सीसी ट्रान्जिस्टर का सरकी ड़ाइब बहुत इंप्लेक्सर जो दो से थीन बार पुछ उकता है ये आप लोग को आसकता है लोजिक डिगराम बनाने को ठीक है अगला जो कोशन है पर ड्रा लॉजिक डिग्राम ऑफ वान डियो फॉर मल्टी फ्लेक्षर इभी कोशन दो बार पुछा गया है इस बार मियाने का संभावना है इसलिए आप लोग एक्जाम में जाने पर एक बार देख लिएगा हम जितना आप लोग का सब्जेक्टिव गेसिंग के हैं यही सेम लेट के बारे मां आप लोग को लिखने को आ सकता है ठीक है तो उसके बाद है ड्राद सरकी डिग्राम फ्लेस टाइफ एडस डी कंवर्टर ठीक है इवी आप लोग देख लेजएगा इसका सरकी डिग्राम को पढ़के जेगा तक किसी तरस आप लोग कोई दिक्कत नहीं है जो नेक्स्ट कोश्चन है बावो ड्रा लोजिक डिग्राम फूल सब्टरेक्टर ठीक है इवी कोश्चन दो से तीन बर आप लोग को पुछा है फूल सब्टरेक्टर का लोजिक डिग्राम बनाने को इस बार भी आने के 100% में आप लोग का 90% चांस है इसलिए एक बार लोग का लोग को बलोग डिग्राम बनाने को आ सकता है फिक है बावो चलिए उसके बाद है घ्राव डिग्राम उफ तर्संटर Alegreat अने का इसलिए अचतरा डिएक दो को आज सकता है इसलिए आप लोग दोनों पढ़के जाएगा था कि किसी तरह के एक्जाम में कोई प्रोब्लम नहीं हो सब्जेक्टि में ठीक है उसके बाद बाबू ड्रा दसींबल सिंबल करने को सकता है sc को सकता है सबसonnaise को सब colors को दिमाग में। जाब चब चलिए बाव जो इसके बाद नेस्ट्हों से लोग डिध्राम ऑफ एम ट्रαश्मिटर एम ट्राश्मिटर का बलोक डिगराम पढ़ को जो सब्सक्राइब चलिए उसके बाएं नेक्स्ट कोशन ने डाद साइक्ट डाइघ्राम ओफ कॉल्पिट्स ऑसिलेटर कॉल्पिट्स ऑसिलेटर बहुत इंपोर्टन्ट यह भी उसलेटर नहीं है क्लासी भी नहीं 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 है इसमें उसलेटर का नाम का है कॉल्पीट से लेटर जो एक से तीन बार पुछ चुका है इसको एक पर जाने से पले एक जाम में देखकर जेगा ताकि दिमाग में डाटा आप लोगों को हो जाए ठीक है चलिए बाबू जो अगिला कोशन है लोगों क्या बनाने को आ सकता है एंड असकता है यह जितना मल्टी वेरे टेटर एंड इसपीकर इसपीकर इस अभी को देखे जीएगा थाकि आप लोगों किसी तरह से एक्जाम में कोई प्रोब्लम नहीं हो 50 में 50 कैसे भी आप लोगों को सब्ज़क्टी बनाना है बस दस को को चलिए उसके बाद आगवा दक लोग डैग्राम डिए को सब एस्ट्रेक्टर तीक है लोग डिग्राम किसको बनातों पर चेंगे आपसे बनाने को आज सकता है इसलिए एक बार ईक्जाम से पहले इसको देख लिए अगलीन कोशने एड़ा आवला आउटलाइब एन पीन configuration of any one of the flying किसका किस का सकता है बाव पिन configuration करने का कोई एक का सकता है इसलिए एक बार हम लोग देख लेते हैं ठीक है किस का सकता है Intel 8085 का सकता है ओपी amplifier का सकता है ठीक है अगला जो कोचन है बाव ड्राद circuit of full wave bridge rectifier ठीक है amplifier है इसको भी आप लोग रेक्टिफायर भी देख लेज़ेगा फूल बेज़े रेक्टिफायर फूल बेज़े रेक्टिफायर रहना इसको देख कर जेए आप लोग को six mark question आ सकता है ठीक है जो अगला question है राद circuit of common emitter amplifier common emitter का आप लोग को circuit diagram भी ड्राग करने को आ सकता है इसलिए आप लोग एक बार इसको पढ़कर जेगा ताकि किसी तरह किसी को कोई दिकत नहीं हो ठीक है उसके बाद है राद logic circuit of half adder इसको भी आप लोग देखके जिए आप लोग किसी तरह का दिकत नहीं है ठीक है दो question तिन question पीडियेप में नहीं आ पाया उसको आप लोग देख लिए राद ब्लोक डिग्राम अप टीबी transmitter किसका ब्लोक डिग्राम आ सकते बाब टीबी ट्रांस्मीटर का ठीक है एक बर देखके जाईएगा टीबी ट्रांस्मीटर का ब्लोक डिग्राम ठीक है चलिए बाब उसके बाद जो question उसको भी देख लिए एक और दो पीडियेप चलिए उसमें यह बोला है ड्राद ब्लोक डिग्राम अप मल्टी वाइब्रेटर मल्टी वाइब्रेटर बहुत इंपोटेंट है इसका आप लोग ड्लोक डिग्राम देखकरें जाएए घाठीक है बाबु ब्लोक डिग्राम देलेज़ेगा मल्टी वाइब्रेटर का ठीक है अगला जो last question है draw outline and pin configuration of IC5 एपुटि पραता हैं किसका आइसी पानसोपस्ट फमन तरह सकाब अएचाइब रॉट्स ने और आपторов प्ञेक्रेशन काम एक्पट्व तरह क्षेजिए कानिया साई हो हम बताती हैं कि अब्जेक्टिव के लिए कोशन में को फूलो करें चलिए जलस जलस इस विडियो का आप लोग सभी दोस्तों के पस्यार करें ताकि सभी दोस्त कम समय में बहुत ही बढ़िया नौलेज कर लें और एक्जाम में फूल से फूल मांक्स लाएं ताकि आने वाले बिहार गवर्मेंट के द्वारा जितना भी वाली होगा सब मांक्स बसिस होगा इसलिए आप लोग एक्जाम में मांक्स लेना बहुत ही ज़रूरी है थैने बाद चलिए बागु